एक तरफ anil deshmukh फरार है तो दूसरी तरफ parambir singh, और parambir singh की तो बातें ही निकल के आने लगी है कि शायद ये देश छोड़ के भाग चुका है। खैर, भागा है कि नहीं भागा है ये तो समय के साथ पता लगेगा। ये तो अब एजेंसी जब अपना अच्छे से ऑफिशियली स्टेटमेंट देंगी तब इसके ऊपर क्लैरिटी हो जाएगी। बट ये कयास लगाने लग गए हैं और जिस तरह से समन स्किप पे स्किप हो रहे हैं और इसको तलाश, मतलब इनकी तलाश जो हो रही है उसमें ये मिल नहीं रहे हैं। अब हमारी जो एजेंसियां हैं, हमारी जो पुलिस है, वो इतनी केपेबल नहीं रही कि एक व्यक्ति को, जो ऐसा भी नहीं है कि ऐसा व्यक्ति हो जो अज्ञात हो, parambir singh गृह मंत्री महाराष्ट्र के anil deshmukh, ये दोनों मिल नहीं रहे। एक तो पुलिस कमिश्नर रहे हैं और एक गृह मंत्री। इनका गायब हो जाना ये हजम नहीं होता है। ये ऐसे प्रभावशाली बड़े लोग गायब हो जाए, अंडरग्राउंड हो जाए और मिले नहीं, हजम नहीं होता जब तक प्रभावशाली लोग यहाँ पे इनको छुपा नहीं रखे हो, इनको कहीं पे आसरा नहीं दे रखे हो या फिर देश से भगाना दिए गए हो, है ना। तो ये कुछ चीजें हैं। अब यहाँ पे ईडी सीबीआई जॉइंट ऑपरेशन चलाती है anil deshmukh की तलाश को लेके कि इस व्यक्ति को पकड़ा जाए। ऑब्वियस सी बात है, पकड़ना भी चाहिए कि ऐसे ऐसे लोग हमारे देश में राजनीति में बैठे हैं जो भ्रष्टाचार कर रहे हैं। इसके ऊपर 100 करोड़ वसूली का जो पूरा चिट्ठी लिखी parambir singh ने, देखो चिट्ठी लिखी वो भी गायब, जिसके आरोप लगाए जिसके ऊपर वो भी गायब। मतलब आप समझ रहे हो दोनों ही गलत, दोनों ही भ्रष्ट, क्योंकि परमबीर के ऊपर भी एक से एक मामले लग गए, इसके ऊपर भी लग चुका है किस तरीके से धमकाता था, रिश्वत लेता था, वसूली करता था और पता नहीं क्या क्या करता था। अब ये सारे खुलेंगे, इसमें सुशांत का केस ना खुले ऐसा हो नहीं सकता, तो वो केस भी है अभी तो, जिसके अंदर anil deshmukh कह रहे थे सीबीआई कैसे बैठ जाएगी, जिसके अंदर parambir singh कह रहे थे सीबीआई कैसे बैठ जाएगी, भाई ये तो सुसाइड केस है। लेकिन चीजें क्या हो गई, सीबीआई बैठ चुकी है। बाकी सीबीआई अब क्या कर रही है वो समय बताएगा। तो इस केस में सीबीआई anil deshmukh को अभी नहीं ढूंढ पा रही है, तो ईडी ने समन किया होम डेप्यूटी सेक्रेटरी जो है इनको, और उनसे सवाल जवाब किए गए। 11 बजे सुबह पहुंचे थे वो, और जो डीएसपी रहे हैं उनको भी समन भेजा गया है। तो अब anil deshmukh की फरारी वाले मामले में, वसूली वाले मामले में इनसे भी सवाल जवाब किए जा रहे हैं और किए भी जाने चाहिए, क्योंकि ये पूरा का पूरा तंत्र ही है। ये तंत्र जो पूरा बना के बैठे हैं सरकार में सारे के सारे, यही ठगने वाले, यही चोर हैं, यही चोर हैं जो हमारा शोषण कर रहे हैं, बहुत स्पष्ट है। तो यहाँ पे anil deshmukh नहीं मिल रहा तो इन लोगों से पूछताछ चालू हो चुकी है। और कुछ नहीं तो अनिल परब ट्यूसडे को इनसे पूछताछ की 8 घंटे, तो अनिल परब से भी ये वसूली वाले मामले में पूछताछ चल रही है। अब अनिल परब का भी आपको पता होगा, जब सचिन वाजे के पास पहुंचती है सीबीआई और ईडी, तो पता लगता है कि सचिन वाजे ने आरोप लगाया कि अनिल परब भी था जो रैकेट चला रहा था, ये भी वही वसूली के लिए कहता था। अब कुछ नया नहीं है, ये चौंकने वाली बात नहीं है, ये कर सकते हैं। इनका पूरा का पूरा ऊपर से लेके नीचे तक ये, ये, ये बैठे ही सत्ता में इसीलिए है कि लोगों का शोषण कर सके, वसूलियां कर सके, खुद की जेब भर सके। तो इनका अंत होना चाहिए, इनको पकड़ना चाहिए। मैं तो क्लियर कहूंगा कि uddhav thackeray जी जवाब दो। आपके राज में, आपके शासन में एक गृह मंत्री थे और एक Parambir Singh थे जो कि पुलिस कमिश्नर थे, दोनों ही गायब हो गए, दोनों ही फरार हैं। और फिर उसके बाद मैं कहना चाहूंगा, ये केंद्रीय एजेंसियां जवाब दे दें कि एनआईए जवाब दे दे कि आप जिस व्यक्ति को समन भेज रहे हो, आपकी जांच में जिस व्यक्ति का नाम आ रहा है वो भाग खड़ा हुआ, और सीबीआई ईडी जवाब दे दे कि आप Anil Deshmukh को लेके क्या जांच कर रहे हो। तो ये क्या खेल चल रहा है? आप समन पे समन भेज रहे हो और आपको बिल्कुल नहीं है कि वो व्यक्ति भाग खड़ा होए। ये इतना बड़ा इन्होंने जो ये पूरा स्कैम रन किया है, आपको कोई मतलब नहीं है। हम्म, मैं फिर कहूंगा, ये समझने वाली चीज है, ये ऐसा नहीं है कि अभी हो रहा है, ये तब भी हो रहा था जब बीजेपी सरकार थी, जब देवेंद्र फडणवीस वहां पे बैठते थे, तब भी ये सारा करप्शन था। लेकिन वही है ना भैया, तुम भी खाओ मैं भी खाऊं। अभी ये सरकार में नहीं बैठे, Uddhav Thackeray ने धोखा दे दिया। अगर इनके साथ गए होते तो ये सब चीजें नहीं कर रहे होते। ये आपको बता दूं बहुत अच्छे से, अगर Uddhav Thackeray की सरकार बीजेपी के साथ मिलके होती तो ये सब चीजें नहीं हो रही होती। ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि बीजेपी को लात मार दी, ठीक है, देवेंद्र फडणवीस को लात मार दी। तो आप समझ जाओ, ये राजनीति का पूरा गंदा खेल चल रहा है और हमें इनके बहकावे में नहीं आना है, हमें सही बोलना है, सत्य बोलना है। ये हमें ठगने के लिए बैठे हैं तो मत ठगे जाओ, अपनी बात स्पष्ट रूप से रखो। ये लोगों का तो काम ही यही है, ये राजनीति में बैठे हुए लोगों का काम ही यही है, तो जरूरत नहीं है इनके बहकावे में आने की, ठीक है। इस वीडियो को शेयर कर दो, Anil Deshmukh जल्दी गिरफ्तार हो यही चाहेंगे, ठीक है। जय हिंद।